हेलो स्टुलेंट्स, हाएम दिपिका, लेक्चरर एड जीपीसी हनुमानगड इन मेकैनिकल इंजिरिंग देपार्टमेंट्स, आध यूट्यूब चैनल ऑफ जीपीसी हनुमानगड, थर्मोडैनमिक्स की लेक्चर सीरीज को आगे बढ़ाते हैं, लास्ट लेक्चर में हमने क किये थे, सबसे पहले बेसिक शुरुबात की थी हमने थर्मोडैनमिक्स की डेफिनिशन से, जहां से हमारे पास तीन और डराइव हुए थे, सिस्टम और एनर्जी का ट्रांजेक्शन, एनर्जी के दो फॉर्म हीट और वर्क, तो हमने सबसे पहले देखा सिस्टम के बारे म हमने बात की सिस्टम, सर्राउंडिंग और बाउंडरी के बारे में, फिर सिस्टम के हमने थीन बताये टाइप, जिसमें हमने बताया ओपन सिस्टम, फ्लो सिस्टम and आईसोलेटेड सिस्टम, तीनों की डेफिनिशन और एक्जांपल समझेगे, उसके बाद, next हमने बात की थ की, system की characteristic को define करने के लिए use में आती है properties, फिर हमने बतायते के properties की दो type है एक है intensive property और दूसरी है extensive property difference इतना है, extensive mass पर depend करती है, intensive property mass पर depend नहीं करती है, फिर एक particular जो property define करती है fixed value के साथ, वो define करती है system की state को, जब state किसी system की surrounding के साथ constant हो जाए उसको बोलते है equilibrium phase, thermotynamic equilibrium होने के लिए हमने बताया था, चार condition होनी चीए mechanical equilibrium में होना चीए, phase equilibrium में होना चीए, chemical equilibrium में होना चीए, और last में थम्मल equilibrium में भी होना चीए फिर हमने बात करेंगे, आज process की, यहां तक हमारा part complete हो गया था, हमने state को define कर दिया था, जब system की state change होती है, एक state से दूसरी state पर जब system पहुंचता है, तो वो कलाता है path, जिससे वो पहुंचा हो कलाता है path और path अगर specified हो जाए, उसको बोलते है process, तो next हमने सारे equilibrium पढ़े थे, फिर हमने कुछ perfect gases के बारे में पढ़ा था, absolute zero temperature क्या है, specific heat क्या है, joules low क्या है, next time बात करते हैं, कुछ lows की, process में जाने से पहले हम देखते हैं, perfect gas कौन-कौन से lows को फोलो करती है, जिसे पहला low आता है, boil slow, जो क्या कहता है, the absolute pressure of a given mass of perfect gas varies inversely as its volume when of the temperature remain constant, boil slow ये कहता है क्या है कि हमने particular एक mass का constant mass का एक gas ले लिया हमने, उस gas का हमें क्या रखना है, temperature रखना है, तो ये बताते हैं कि अगर हम है उसका pressure बढ़ा रहे है, temperature रखना है constant, अगर हम pressure को change कराएं तो pressure को और बढ़ाएंगे, तो volume कम होगा, और pressure को और कम करेंगे, तो पढ़ेगा, हमें एक equation पता है, perfect gases की equation होती है, PV equals to nRT, जो हम आगे पढ़ेंगे, जहां से R होता है, gas constant, जिसमें एक आता है characteristic gas constant, और second आता है universal gas constant, जो हम आगे पढ़ेंगे, फिलाल के लिए इतना ही ध्यान रखना है, कि यहां पर temperature constant है, तो P और V दोनों एक दूसरे के inversely proportional होगे, और equation क्या निकल कहेगी, PV equals to constant, या temperature जहां क्या है, constant, तो constant जोब temperature रखना हो, तो pressure volume का relation inversely proportional का होता है, यह theory दी थी boils ने, इसलिए इसको बोलता है, boils low, second low है, Charles low, the volume of a given mass of a perfect gas varies directly as its absolute temperature, when the pressure remains constant, same एक equation है, PV equals to T, जहां आमने equation पढ़ी, PV equals to, या PV directly proportional to T, यह equation है, अब जो low पढ़ते हैं, वो तीनों को change कर रहागे पढ़ते हैं, एक low कहता है, temperature रखो, दूसरा कहेगा, pressure को constant रखो, third कहेगा, volume को constant रखो, और PV equals to T से, जिसको भी constant करना है, उसको eliminate करके, हमारी equation बन जाएगे, जैसे Charles low कहता है, pressure constant रखना है, तो PV बरावर T है, pressure को हटा दो, क्योंकि pressure constant है, तो V upon T equals to constant, और V or T का आपस में relation कैसा होगा, कि V directly proportional है T के, T है यहाँ पे temperature, V है यहाँ पे volume, यानि अगर system का volume बढ़ा रहे हैं, तो temperature भी बढ़ेगा, volume बढ़ा रहे हैं, तो temperature भी बढ़ेगा, यह low दिया था, Charles ने, इसको बोलते है, Charles low, next आता है, गैलू साख low, the absolute pressure of a given mass of a perfect gas, varies directly its absolute temperature when volume is constant, गैलू साख low क्या कहता है, अब हमें रखना है volume को constant, अब PV equals to T, volume constant मतब P पराबर T, या फिर P upon T equals to constant, यानि pressure और temperature का relation होगा, अब directly proportional का, अगर हम pressure को बढ़ाएंगे, तो अब temperature की जो value है, वो भी increase करेगे, तो हमने perfect gas के लिए 3 लो पढ़ें, यहाँ पे, boils low, Charles low and Gellu साख low, boils low कहता है temperature बढ़ा हो constant, तो pressure और volume का जो relation है आपस में और हैगा inversely proportional का, inversely proportional का मतलब अगर हम pressure को बढ़ाएंगे तो volume कम होगा, और volume को बढ़ाएंगे तो pressure कम होगा, second है Charles low, Charles low के according हमें रखना है pressure को constant, तो volume और temperature का relation होगा directly proportional का, that means अगर हम volume को increase करेंगे, तो temperature भी increase होगा, और अगर volume को कम करेंगे, तो temperature भी कम होगा, third low है yellow-saf low, जिसके according क्या होता है, volume रहता है constant, और pressure और temperature दोनों directly proportion होते हैं, pressure बढ़ाएंगे तो temperature बढ़ेगा, pressure कम करेंगे system का, तो temperature भी कम होगा, यह low इसलिए important है, क्योंकि आगे हम process की study करेंगे, जहां पर हमें यह relation ध्यान में होने चीए कि कौन सा process follow हो रहा है, उसमें कौन से property कैसे vary करेंगे, तो next आगे बढ़ते हैं इसमें process, process की basically definition क्या होती है, जब हमने एक system बताएं, system की fixed characteristic बता दी, जो fixed characteristic है वो उसी क्या कलाती है, property, यानि एक system की कुछ fixed properties है, system में एक state से दूसरी state पे पहुंचा system, तो वो जिस path की through पहुंचा, अगर उस path को हम specified कर दें, कि वो एक state से second state पे तब पहुंचा जब volume constant था, जब हमने temperature constant रखा, तो specified है उसे कर दें तो वो क्यालाता है process, हम basically चार process की बात करते हैं, पहला process होता है, isobaric, इन के प्रोसेस होता है, isothermal, थर्ड होता है, isochoric, और फोर्ड होता है, isentropyl, अब इनके नाम से ही, हमें इनके definition समझ दें, वैसे detail में आगे पढ़ेंगे, लिए एक बार पूर example के लिए मैंने बताया, कि यह अलग-अलग process होता है, isobaric का मतलब होता है, जिसमें इनसाइड क्या है, पिस्टन है, आउटसाइड जो ब्लैक, डार्क ब्लैक, डोटें टाइन्स है, वो हमारे पास, सिलेंडर है, अब क्या होगा, नमबर वन पॉइंट में देखो, पिस्टन की position, वन पे, ठीक है, तो उस वन पॉजिशन के लिए, पर्टिकुलर, उस सिस्टम के अंदर, जिखो, यह जो पिस्टन है, पिस्टन के अंदर, कुछ वोल्यूम होगा, ठीक है, वन पॉजिशन के लिए, सिस्टम के अंदर, कुछ वोल्यूम होगा, पिस्टन वहां रखा गया तो उसका volume कितना है V1 उससे corresponding हम उसका pressure माल लेते है P1 और temperature माल लेते है P1 अब हमने क्या किया excellent force लगाया piston को piston को compress किया और हम उसको लेगे आगे state 2 पे अब state 2 पे आने के बाद देखो volume change हुए pressure भी change हुआ होगा और temperature भी change हुआ हुआ तो हम मानते हैं कि यह state है 2 तो अगर हम graph में देखे तो initial state थी 1 final state होगी 2 तो 1 से 2 तक जाने के लिए जो red line है वो ही हमारा क्या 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 लाता है process क्या लाता है 1 से 2 जाने में अगर हमने pressure को रखा होता constant बस volume और temperature ही vary करेगा तो वो process क्या लाता isobaric process अगर 1 से 2 जाने में हम रखते temperature को constant तो वो process क्या लाता isothermal process 1 से 2 जाने में अगर volume constant रहता तो उसको बोलते हम isophoric process और अगर हमारी 1 से 2 जाने में entropy constant रहती तो उसको बोलते isentropic process यह हम और detail से आगे पढ़ेंगे isentropic process आता है ना एक process हम नाम पढ़ेंगे भी थोड़ी देर बाद adiabatic process adiabatic और isentropic similar ही है सिर्फ फर्क इतना है जब adiabatic process reversible होता है तब उसको हमारा isentropic कहते है तो हम यह हमगी detail से यह पूरा पढ़ेंगे कि reversible क्या है irreversible cap पर फिलाल के लिए इतना ही द्यानर को मैं जो point यह रखना चाहरे हूँ यह है isobaric से मेरा मतलब होगा pressure constant isothermal से मेरा meaning होगा temperature constant isophoric से मतलब होगा constant volume process and isentropic से मतलब entropy रहेगी constant तो यह हमने basic process पढ़ेंगे अब iso word जहां पर भी आता है उसका मतलब होता है particular जो भी property की रात करेगे हो रहेगी constant the prefix iso is often used to designate a process for which a particular property remains constant iso word जहां पर भी use है जाएगा उसका मतलब यह है कि वो इक constant चीज़ को represent कर रहे है isobaric यानि bar constant और bar unit किसकी है pressure की यानि pressure constant isothermal थर्मल यानि temperature iso यानि constant यानि temperature constant isobaric यानि volume और iso यानि constant तो constant volume, isentropic isoentropic iso constant entropy means entropy यानि entropy constant तो one by one हम एक एक process से बात करता है सबसे पहले बात करता है isobaric process या जिसकों बात करते है constant pressure process a process during which the process P remain constant अब साथ साथ में graph draw करना भी सिखेंगे ठीक है यह graph जरूरी नहीं है प्रिशर और वोल्यूम के बीच ही हो यह graph जरूरी नहीं है प्रिशर और टेंपरिचर के बीच ही हो यह प्रिशर वोल्यूम के बीच हो सकता है प्रिशर टेंपरिचर के बीच हो सकता है वोल्यूम टेंपरिचर के बीच हो सकता है पर इसका जो basic concept है सिर्फ वही हमें ध्यान रखना है ताकि हम सारे डाइग्राम ड्रोगर सेखें तो सबसे पहले आइसो बारिंग जो process है उसमें pressure रहता है constant ठीक है तो अब pressure constant है तो volume और temperature relation क्या होगा volume temperature के directly proportional होगा ठीक है यानि इस diagram में हम देखें तो हमने एक state बनाई initial i जहांपर pressure कितना है p i volume कितना है v i फिर यह state 2 पे जो पहुँच रही है जिसको हमने f से denote किया है final state वहाँपर pressure कितना है p f volume कितना है v f यानि i से f तक जाने में अगर हम diagram पे देखें तो हमाना pressure रह रहा है constant यानि एक straight line draw होगी pressure constant है 1 से 2 में जाने पे pressure जितना p i पे खा उतना ही pressure p f पे रहेगा तो हमें mathematics से यह चीज़ पता है कि अगर x और y के बीच में graph है और x अगर constant है तो graph में line कैसे आएगी horizontal अगर vertical axis पे x है तो x की हमें constant line draw करने है तो आएगी horizontal y को constant दिखाना है तो line आएगी vertical सेम इसमें अगर pressure constant है तो line आएगी horizontal volume constant है तो line आएगी vertical तो यहां पर जो line green color में दिखाई गई है वो बता रही है constant pressure तो यहां पर हम जा रहे हैं जब initial से final तो volume बढ़ रहा है तो volume बढ़ रहा है तो same thing यहां पर temperature क्या होगा बढ़ होगा अब हम कुई साफ भी diagram रोकर सकते हैं क्योंकि हमें पता है pressure constant है volume बढ़ रहा temperature भी बढ़ेगा pressure constant है volume को कम कर रहा है तो temperature भी कम होगा ठीक है तो आइस बारीक process के लिए हमें यार रठना है pressure रहता है constant volume को बढ़ाएंगे तो temperature बढ़ेगा वोल्यूम को कम करेंगे तो temperature कम होगा ये तीन पॉइंट है किसके लिए आइसो पारी प्रोसेस के लिए pressure constant, वोल्यूम को बढ़ाएंगे temperature कड़ेगा वोल्यूम को कम करेंगे तो temperature कम होगा जो तीन लो बढ़े थे हमने starting में वोल्यूम को करते हैं उन तीनो लो में से किसी एक नहीं आता pressure constant है तो वोल्यूम बढ़ेगा तो temperature भी बढ़ेगा तो temperature कम होगा तो वोल्यूम की कम होगा तो ये relation है इन दो लो प्रोसेस में कि वोल्यूम और temperature डारेक्ली दूसरे के proportional होगे तो ये first process हो गया second process की हम बात करते हैं isochoric isochoric process का मतलब क्या है या दूसरा जिसका नाम है isometric यानि isoconstant, choric, volume तो volume क्या रहेगा? constant तो अगर volume constant है तो pressure और temperature का relation कैसा होगा डारेक्ली पर्पोर्शनल का? same isobaric की तरह ही isochoric में क्या होगा? volume constant pressure और temperature एक दूसरे के directly proportional होगे यानि अगर pressure बढ़ रहा होगा तो temperature बढ़ेगा pressure कम हो रहा होगा तो temperature कम होगा अब same यहाँ पर हम PV diagram ग्रो करते हैं तो PV diagram में अब हमें क्या पता है? अब pressure constant नहीं है अब volume constant है तो line आएगी vertical तो यह नीचे वाला जो point है वो initial state को दिखा रहा है उपर वाला point final state को दिखा रहा है तो initial से final पे हम constant volume से पहुंच रहा है इसलिए कैसी line रोकर भी हमने vertical line pressure बढ़ रहा है तो temperature भी बढ़ रहा होगा इसको एक diagram से भी represent किया है जिसमें हमने एक B कर लिया जिसका volume कुछ लिया हमने V ठीक है इसको उपर से क्या लगावा है एक piston लगावा है ठीक है piston हमने इसलिए उपर की साइट इसलिए लगाया है कि हमें इसका constant volume V maintain करके रखना है ठीक है अब हमने क्या किया इसकी heating करनी शुरू की सबसे पहले before hitting volume भी है after hitting भी इसका volume भी है तो इसमें क्या होगा energy आएगी temperature बढ़ेगा तो यहां पर pressure भी increase होगा next process आता है isothermal process isothermal, iso means constant thermal यानि की temperature यानि की ऐसा process जिसके लिए temperature की value रहे constant a process during which the temperature T remains constant अगर temperature T constant है तो pressure और volume के बीच जो relation है वो होगा reciprocal का यानि अगर system का pressure बढ़ रहा होगा तो volume कम होगा और अगर pressure कम हो रहा होगा तो volume बढ़ेगा तो इसमें हमने temperature और volume के बीच में graph भ्रोग किया है तो अगर temperature constant है तो horizontal line आएगी volume बढ़ेगा तो pressure कम हो रहा होगा और volume कम हो रहा होगा तो pressure बढ़ेगा तो ये तीन प्रोसेस देखे हमने isobaric, isochoric and isothermant तीनों में सिर्फ तीनों properties का variation भ्यान रगना है एक property constant है तो बाकी दो के बीच में क्या relation है वो directly proportional है या inversely proportional है directly proportional का मतलब है अगर एक property बढ़ रही है तो दूसरी भी बढ़ेगी inversely proportional का मतलब है एक बढ़ रही है तो दूसरी उसका reverse follow करेगी यानि वो कम होगी तो reverse वाला relation सिर्फ isothermal process के लिए आता है बाकी समय directly proportional का relation है next इसमें आगे बात करते है कुछ और process देखते है basic जो process होता है वो थे वो तीन अब एक होता है cyclic process हमने क्या बताया कि हम state 1 से state 2 पर पहुंचें ठीक है हमने क्या किया एक path follow किया ठीक है उस path को अगर हम specified कर दे तो हो क्या कराता है process कराता है cyclic process क्या कहता है जब initial state और final state एक ही point पे हो जैसे की diagram में दिख रहा है 1 & 2 यानि हम बहुत सारे path से होते वे गुजरें लेकिन initial and final state हमारी same ही है तो उसको बहते है cyclic process when a system in a given initial state goes through various process and finally return to its initial state the system has undergone a cyclic process और cyclic process ना बोलके इसको cycle भी बोल सकते हैं के बाद जैसे हम पढ़ेंगे auto cycle, diesel cycle, IC engine में हम पढ़ेंगे auto cycle, diesel cycle, dual cycle, Atkinson cycle तो cycle world का मिनिंग क्या है जहां पर starting की state और final state एक ही point पे हो हो सकता है उन दोनों के बीचे बहुत सारे process हो चार process है, 5 है, 6 है, 3 है लेकिन जितने भी process से वे गुजरे, final state उसकी initial state पर ही होगी मतलब जहां से हमें शुरुआत की थी system की, जहां उसी property की P1, V1, T1 है अलग अटक state पर उसको लेके चले जाओ, लेकिन final उसकी state आएगी P1, V1, T1 जहां से शुरू की आता वापस system वहीं पर लोट आए, उसको बोलता है, cyclic process या cycle अब दो term, एक है reversible process, एक है irreversible process, ठीक है, reversible process का मतलब क्या है, basically पहले इसको हम local language में समझते हैं, ताकि कोई doubt दिमाग में ना रहे हैं, ठीक है state 1 पे system के पास कुछ properties थी, state 2 पे पहुँचके उसकी properties change हो गई, फिर state 2 से हम वापस state 1 पर आए और हमने वापस वही properties रिगेर कर ली जिससे हमने शुरुआत की थी, यानि point 1 पे मेरी system की properties थी P1, V1, T1, point 2 पे पहुँचके होगी P2, V2, T2, वापस system state 1 पे आजाए और उसकी property P1, V1, T1, यानि हम किसी process को reverse direction में flow कर रहे हैं, reverse मितला पहले 1 से 2 काई, फिर 2 से 1 ही आ रहे हैं, तो system अगर वापस अपनी original position को वापस वैसे का वैसा ही रिगेन कर ले, वापस वैसे का वैसा ही अच्छी है कर ले, उसको बोलता है reversible process, जैसे कि it is defined as a process that once having a take place, it can be reversed, in doing so, it leaves no change in the system or boundary, simple meaning है, इसमें ना तो energy का कोई dose हो रहा है, ना ही energy का कोई gain हो रहा है, system और surrounding की जो properties है और remain वैसे ही वैसे ही हमें वापस मिल जाते है, उसको बोलते है reversible process, ठीक है, for example हमें गाड़ी पार्क कर लिए, ठीक है, हमने एक parking low tech, वहाँ पे, वहाँ से हमने गाड़ी बाहर न जाते हैं, ठीक है, तो गाड़ी को जिस position से हमने हटाया था, same, उसी position पे वापस खड़े करना है, अगर उसके थोड़ी भी position चेंज हुई, तो may भी उसके आसपास जो गाड़ी है, उनसे वो गाड़ी टकरा जाएगी, उनसे अगर वो टकरा गई, तो मतलब हमने surrounding की properties को क्य कर दिया, चेंज कर दिया, क्योंकि system हमारी खुद की गाड़ी है, और surrounding जो remaining गाड़ी आपास में खड़ी है, वो है, तो हमने गाड़ी को वहां से निकाला, ये एक process था, वापस खड़ी कर रहे है, ये इसी process का हम reverse कर रहे है, ठीक है, पहले हम निकाला, अब उसको हम वापस खड़ा कर रहे है, तो यानि जो first process किया, उसका हम reverse कर रहे है, reverse कर रहे है, तो वापस हमें exact उसे position में खड़ा करना है, ताकि ना तो खुद कार की कोई parameter चेंज हो, ना ही जो पास में कार खड़ी है, उनको कोई हां, यानि ना तो system में कोई चेंज आया, ना ही surrounding में कोई चें तो system के भी property चेंज जाती, गाड़ी टकरा गई, तो गाड़ी पे damage हो गया, गाड़ी वैसे के वैसे नहीं, system की property चेंज हो गई, किसी और गाड़ी से टकराई, तो उसकी property चेंज कर दी, तो surrounding की property चेंज हो गई, यानि ऐसा process जिसको हम वापस original position में रिगेन नहीं कर सकते, व क्यूं? क्योंकि कोई भी हम जब process करवाते हैं, तो उसमें बहुत सारे loss encounter होते हैं, जैसे friction loss, viscous loss, तो बहुत सारे losses की वजए से, system वापस अपनी original position में नहीं आ सकता, क्योंकि for example, एक system था, वो 1 से 2 में पहुंचा, उसके बीच में उसमें कुछ loss हो गया, जब वो 2 से वापस 1 पे आएगा, तो friction loss रिकवर नहीं हो सकता, वो friction loss अभी भी वहाँ है, यानि वो friction में उसी कुछ energy जा चुकी है, तो वापस वो अपनी पहले वाली state में नहीं आ सकता तो ऐसे process को हम बोते है, irreversible process, और practical जटे में process होते हैं, उसारे irreversible होते हैं, प्योंकि energy वापस regain नहीं हो सकती, जैसे हम parking load का example ले रहे थे, कि वहाँ पर वापस गाड़ी को वैसी situation में पार्क करना possible नहीं है, possible ही नहीं है, क्योंकि हमने गाड़ी को इवारवान से निकाल ल नहीं है, किसी process की direction को reverse करो, और वापस उसको उसकी original state में ले आओ, ना तो system की properties change करो, ना ही surrounding की, वो है reversible, irreversible, a process that cannot return both the system and surrounding to their original condition, तो वो कहलाता है irreversible process, जिसमें system और surrounding दोनों ही अपनी original condition में नहीं आ पाते, इन universal process के बारे में आगे हम वो detail से पढ़ेंगे और जैसे से आगे पढ़ेंगे, इन दोनों process के बीच में जो भी confusion है, वो clear हो जाएंगे, आगे देखते हैं, next हम next lecture में शवात करेंगे, आगे lecture में हम यहीं से ही शुरुआत करने वाले, reversible और irreversible के बारे में थोड़ा detail से, आ